नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज है हमारा पहला दिन होओपोनोपोनो प्रेयर की इंटेंस हीलिंग वाला जो पहला दिन है वो है आज। तो आपको ये कैसे अब शुरू करना है, ठीक है? आपको कोशिश करनी है तुरंत एकदम फ्रेश फ्रेश सी अपनी फोटो को क्लिक करें अपने फोन में और फोन में ही इस फोटो को अब रख करके देखें। जिनके पास में ये फैसिलिटी नहीं है, वैसे तो I am sure कि सबके पास में ही ये ऑप्शन है कि वो अपने फोन के अंदर अपनी फोटो को क्लिक करके रख सकते हैं, पर जिनके पास ये ऑप्शन नहीं है वो अपनी आ, कोई भी फोटो जो भी फिर आपके पास में हो आप उसको ले सकते हैं और देख सकते हैं। हार्ड कॉपी आपके पास हो तो वो आप ले सकते हैं, देख सकते हैं। कोई पुरानी आपके पास में फोटो हो, अगर ये ऑप्शन आपके पास में नहीं है तो ही है ये ऑप्शन कि आपके पास में कोई पुरानी अपनी हार्ड कॉपी पड़ी हो तो आप उसको उठा करके ले सकते हैं, देख सकते हैं। बस इतना ध्यान रखिएगा कि आपकी जो भी फोटो हो वो सिर्फ आपकी ही फोटो हो, वो कोई ग्रुप फोटो ना हो या दो लोग तीन लोग ना हो, सिर्फ आप हो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपनी फोटो के साथ में कोशिश करना है कि पहले जुड़ना है कि इस इंसान ने किन किन चीजों की वजह से कितनी ज्यादा परेशानियों को झेला है, महसूस किया है, और धीरे से फील करना शुरू करना है कि जिन भी परेशानियों को झेला है या देखा है उसमें ज्यादा से ज्यादा बड़ा हाथ है ना हमारा खुद का रहा है। हम अपने दोषी ज्यादा खुद ही हैं। कोई भी कुछ भी करता है, हम सबसे ज्यादा कष्ट अपने आप को देते हैं। कुछ भी हो जाता है हम अपने आप को सबसे ज्यादा कष्ट देते हैं और देने का तरीका हमारा सबका बहुत ही अनोखा है। हम ओवर थिंकिंग करते हैं, हम नेगेटिव हो जाते हैं, हम अपने शरीर को कष्ट पहुंचाते हैं। बहुत सारे लोग खाना पीना बंद कर देते हैं, बहुत सारे लोग ओवर ईटिंग करते हैं। स्ट्रेस के अलग-अलग जो तरीके हैं सबके अलग-अलग हैं उसको टैकल करने के, लेकिन कुल मिलाकर के उस सारी चीज़ों का जो कष्ट होता है वो हम अपने आप को ही पहुंचा रहे होते हैं। तो यही आपको देखना है, फील करना है फोटो देखते हुए कि इस इंसान के साथ किया क्या है मैंने, सोच सोच के कर कर के किया क्या है मैंने, दूसरे लोगों की वजह से, सिचुएशन की वजह से मैंने किया क्या है। तो जैसे ही आपकी ये वाली सेटिंग हो जाती है कि मैंने क्या किया है इसके साथ, कितना पेन, आपको धीरे धीरे वो सारी सिचुएशन, वो लोग, उनकी बातें, वो सब धीरे धीरे करके ना रिकॉल होने स्टार्ट हो जाएंगी, याद आनी शुरू हो जाएंगी। आपको खुद से भी ध्यान लगा करके इन सारी बातों को याद करना ही है कि ऐसी कौन-कौन सी चीजें हैं जिसमें जबरदस्ती खुद को कष्ट दिया है, और यही देखते जाना है, अपनी फोटो को देखते जाना है। जब तक आप मेरा ये वीडियो में देख रहे हैं ना, उस बीच में भी आप ऐसा कर सकते हैं कि आपको देखना है, फील करना है, महसूस करना है कि यार कितना कष्ट दिया है, यार कितना कष्ट, फालतू में बहुत कष्ट दिया है। ओवर थिंकिंग तो सबसे ज्यादा कष्ट देती है हमें, उसके बाद में हमारे एक्शन आ ही जाते हैं क्योंकि हम जो सोच रहे होते हैं वैसा ही मिलता जुलता हम कुछ करना भी शुरू कर देते हैं धीरे धीरे, ठीक है।
जैसे ही आपने ये देख लिया, ये पूरी सेटिंग को किया एंड then start करेंगे उसी फोटो को देना जो आपकी सामने आपके फोटो रखी हुई है ना। देखिए, जैसे मान लीजिए कि मेरे सामने मेरी फोटो रखी हुई है ना, अभी अभी मुझे उसको ऐसे देख करके फील करते हुए बोलना है, I am sorry, I am sorry, I am sorry, I am sorry, please forgive me, please forgive me, please forgive me, please forgive me, thank you, thank you, thank you, thank you, I love you, I love you, I love you, I love you, I am sorry, please forgive me, thank you, I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me, thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me, thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me, thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me, thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me, thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me, thank you, I love you. I'm sorry, please forgive me, thank you, I love you. ठीक है, तो इस तरीके से आप चाहें तो इसका जो टाइम है उसको आप बढ़ा सकते हैं, इसको और लंबा आप खींच सकते हैं। I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. आप चाहें तो इसकी इंटेंसिटी को और खींच सकते हैं। I am sorry, I am sorry, बहुत किया है अपने साथ, बहुत ज्यादा ही कष्ट दे दिया है अपने आप को। Please forgive me, please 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 forgive me, thank you, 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 I love you, I love you, I love you. जब आप I love you बोलते हैं ना, तो वो फील ऐसा होना चाहिए जैसे आप अपने सबसे चहेते इंसान को I love you बोलते हैं, जिसे आप इस दुनिया में सबसे ज्यादा चाहते हैं। कोई इंसान है, भगवान है, कोई पावर है, कुछ भी है, है ना, उसको कैसे I love you बोलेंगे, वैसे बोलना खुद को। I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. वो जो I love you निकलना चाहिए, वो उसमें से सीरियसली वो लव वाली फीलिंग जो होती है ना, वो निकलनी चाहिए आपके लिए, आपको खुद से समझ में आना चाहिए। तो यहाँ से आपकी जो बेसिक हीलिंग है ना, वो होनी स्टार्ट हो जाएगी। हल्का सा Self love यहाँ पर जुड़ जाएगा। कल हम आएंगे इसके थोड़े से और एडवांस वर्जन पर आएंगे, जहां पर आपका जो Self love है वो थोड़ा सा तेज होगा, ज्यादा होगा, ठीक है। और हीलिंग जो है ना वो और तेजी से, मतलब दुगनी रफ्तार से हम उसको बढ़ाएंगे। किस तरीके से उस इंटेंसिटी को बढ़ाना है और किस तरीके से Self love की इंटेंसिटी को बढ़ाना है, ताकि वो जो हीलिंग है ना वो आपको सेकंड डे से ही फील होनी शुरू हो जाए, ठीक है। तो कोशिश करिएगा कि चार दिन में तो ये पूरी प्रैक्टिस को मैंने जिस तरीके से, अ, बनाया है, मैंने डिवाइड करके इसको रखा है, तो चार दिन के अंदर तो ये प्रैक्टिस कवर हो जाएगी। लेकिन आप कोशिश करिएगा कि आप इससे तब तक करें जब तक आप सीरियसली हील हुआ हुआ फील ना करें, आपको अंदर से वो वाली चीज फील ना हो जाए कि यस अब आप अच्छा महसूस कर रहे हैं, यस अब वो जो प्यार का अंकुर था वो आपके अंदर से फूटना शुरू हो गया है। Self love की भी एक सीरीज अलग से लेकर के आऊंगी जिसके अंदर Self love ही इंप्रूव करने पर काम करेंगे हम, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ उस ऊर्जा को हम बढ़ाएंगे जो हमारे अंदर से निकलनी चाहिए, जिससे कि हम लव की पावर से कुछ को, किसी भी चीज को अट्रैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। वो हम अलग से करेंगे, बट ये भी एक Self love बढ़ाने का बहुत ही खूबसूरत तरीका है जो हीलिंग के साथ में बढ़ाएगा, ठीक है।
तो ये है आपकी होओपोनोपोनो प्रेयर का बेसिक वाला जो आज का डे था वो। तो इस तरीके से आप इस टाइम ड्यूरेशन को बढ़ा सकते हैं। मिनिमम पाँच मिनट रखें, मैक्सिमम आप दस मिनट पंद्रह मिनट, आपका जितना दिल करता है उतना करें। बस I love you वाला जो लव you है ना, वो आपको सीरियस लेवल पे फील होना चाहिए, ताकि आप Self love को जब नेक्स्ट डे में पिक करें तो उस लव के साथ में आप डायरेक्टली कनेक्ट हो पाएँ। क्योंकि I am sorry तो बहुत ईजी हो जाता है जब हमें समझ में आता है कि यार मैंने ना खुद को बड़ा ही कष्ट दिया है, प्लीज़ फॉरगिव मी भी हमें तब समझ आता है। तो कोशिश करेंगे आप जितना ज़्यादा फील करेंगे तो उतना ज़्यादा आप जल्दी जल्दी हील होंगे, ठीक है। और thank you भी हमें समझ में आता है जब हम अपने आप से ही फील करते हैं कि मैं अपने लिए कितनी ग्रेटफुल हूँ यार, मैं अपने लिए कितना ग्रेटफुल हूँ यार, है ना। बस वैसे ही I love you वाली भी फीलिंग होनी चाहिए, तब जाकर के आपको आएगा मजा। और ये चार दिन के अंदर ही आपकी हो जाएगी चांदी चांदी। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार, ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। I love you all. Tata.